नमस्कार, मैं हूं prabhakarmanitewari। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम पॉलिटिक्स विद प्रभाकर। आपको मैंने पहले अपने वीडियो में बताया था कि बीजेपी में पश्चिम बंगाल में बगावत की आंच लगातार तेज होती जा रही है। पहले मतुआ समुदाय के पांच विधायकों ने एक whatsapp ग्रुप छोड़ दिया था, जो बीजेपी विधायकों का whatsapp ग्रुप था उससे अलग हट गए थे और अब चार और विधायकों ने उससे नाता तोड़ लिया है, यानी उस whatsapp ग्रुप से हट गए हैं। ये चारों विधायक बांकुड़ा के हैं और हाल में बीजेपी में असंतोष और बगावत और दल बदल तो विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही देखने को मिल रहा है, लेकिन हाल में जो पार्टी की प्रदेश समिति का जो फेरबदल हुआ है, नई समिति का गठन हुआ है, उससे नाराजगी तेजी से बढ़ी है और उसके बाद ही विधायकों के whatsapp ग्रुप से हटने का सिलसिला शुरू हो गया है। इस बगावत की लगातार तेज होती आग पर काबू पाने के लिए अब अगले महीने की शुरुआत में ही पार्टी प्रमुख jpnadda Kolkata के दौरे पर आएंगे और उसके बाद गृह मंत्री अमित शाह को भी आना है। इस बीच सोमवार को बीएल संतोष ने भी विधायकों के साथ बातचीत की, असंतुष्ट नेताओं के साथ बैठक की, कई निर्देश दिए। आज चर्चा करूंगा इसी की कि आखिर क्यों नाराज हैं विधायकों की नाराजगी क्यों बढ़ रही है। देखिए आखिर तक जचे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान दबाना भी मत भूलें। जैसा कि मैं आपको बता रहा था, बीजेपी के विधायकों में नाराजगी लगातार बढ़ती जा रही है। पश्चिम बंगाल में पांच विधायकों ने बीते सप्ताह whatsapp ग्रुप से नाता तोड़ लिया था। विधायकों के लिए जो whatsapp ग्रुप बनाया था पार्टी ने, और ये पांचों विधायक मतुआ समुदाय के हैं और प्रदेश समिति के पुनर्गठन के बाद से ही यह सिलसिला लगातार तेज हो रहा है। वो उत्तर चौबीस परगना और नदिया जिले के पांच विधायक मतुआ समुदाय के थे, उन्होंने नाता तोड़ लिया था। उसके बाद अब बांकुड़ा जिले के चार और विधायकों ने भी पार्टी का whatsapp ग्रुप छोड़ दिया है। इसे विधायकों की नाराजगी से जोड़कर देखा जा रहा है और मतुआ समुदाय के किसी प्रतिनिधि को नई प्रदेश समिति में शामिल नहीं किया गया। और पूर्व केंद्रीय मंत्री और टीएमसी नेता बाबुल सुप्रियो ने भी अपनी पार्टी पर कटाक्ष करते हुए संभावना जताई है कि whatsapp ग्रुप छोड़ने वाले विधायक जल्दी ही पार्टी से भी नाता तोड़ सकते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, पार्टी ने इसका खंडन किया है। दूसरी ओर प्रदेश समिति से हटाए गए महासचिव सायंतन बसु ने भी तृणमूल कांग्रेस नेताओं से मुलाकात की है, तो उसके बाद उनके भी पार्टी छोड़ने की अटकलें तेज हो रही है। अब ताज़ा मामले में जिन चार विधायकों ने whatsapp ग्रुप से नाता तोड़ा है, उनमें बांकुड़ा के विधायक नीलाद्री शेखर दाना, ओंदा के विधायक अमरनाथ, सोनामुखी के दिवाकर घरामी और इंदास के विधायक निर्मल धाड़ा शामिल हैं। और आ, लेकिन बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सुकांत मजुमदार का कहना है कि मतुआ समुदाय के जिन पांच विधायकों ने whatsapp ग्रुप से नाता तोड़ा है, उनमें से किसी को हटाया नहीं जाएगा, नई समितियों में शामिल किया जाएगा। उनको थोड़ा धैर्य का बैठक धैर्य का परिचय देना होगा। और अब प्रदेश और केंद्रीय नेतृत्व की, की आ, का सिरदर्द लगातार बढ़ रहा है विधायकों के whatsapp ग्रुप छोड़ने से, और नई समिति के गठन के बाद से ही बीजेपी के भीतर सब कुछ ठीक ठाक नहीं है और ये सब चल रहा है। आ, उनमें इन नेताओं को जिन्होंने नाता तोड़ा है, इन विधायकों को किसी समिति में नहीं रखा गया है। इससे पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। वैसे ही चुनाव में लगातार दुर्गति के कारण उसके पांव तले की ज़मीन खिसकती रही है और अब इन समितियों ने और मुश्किलें पैदा कर दी है, तमाम चीज़ें हो रही है। अब उसके बाद आ, इन तमाम उठापटक और असंतोष के बीच सुनने में आ रहा है कि बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व भी अब सक्रिय हुआ है और लगातार चुनावी हार और पार्टी में बढ़ते असंतोष पर काबू पाने के लिए पार्टी प्रमुख जे.पी.नड्डा जनवरी की शुरुआत में ही कोलकाता के दौरे पर आएंगे। उसके बाद जनवरी के आखिर में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी बंगाल के दौरे पे आएंगे। पार्टी के नेताओं का कहना है कि आ, पार्टी में नई जान फूंकने के लिए ही उनका एक दौरा है। बीजेपी सूत्रों का कहना है कि जे.पी.नड्डा 9 और 10 जनवरी को यहाँ आएंगे। बाईस जनवरी को आसनसोल, विधाननगर, चंदन नगर और सिलीगुड़ी नगर निगमों के लिए मतदान होना है। <coughs> उसी सिलसिले में जे.पी.नड्डा प्रदेश नेताओं के साथ बैठक करेंगे, उनकी शिकायतें सुनेंगे और क्या मुश्किलें हैं वो सुनेंगे। उसके बाद आखिर में अमित शाह आएंगे और पार्टी के नेताओं का कहना है कि लगातार चुनाव में मिले झटके, पहले तो सात विधानसभा सीटों के लिए जो उपचुनाव हुए उसमें पार्टी का खाता नहीं खुला। उसके बाद मिनी विधानसभा चुनाव के नाम से मशहूर रहे कोलकाता नगर निगम के चुनाव में भी पार्टी को महज तीन सीटों से ही संतोष करना पड़ा।
इससे पार्टी में अनुशासनहीनता जैसी स्थिति पैदा हो गई है। नेता अटपटे बयान दे रहे हैं सार्वजनिक मंच पर। सांसद लॉकेट चटर्जी भी सार्वजनिक रूप से नगर निगम चुनाव में पैसे लेकर टिकट बांटने के आरोप लगा चुकी हैं। तो इस अनुशासन को रूपा गांगुली और लॉकेट चटर्जी तमाम नेताओं ने अपने असंतोष को सार्वजनिक तौर पर जाहिर किया है। इसी से केंद्रीय नेतृत्व तो नाराज है और अब उन्होंने कमर कसी है पूरे मामले पर काबू पाने और पार्टी में नई जान फूंकने के लिए। और सांगठनिक महासचिव बीजेपी के जो राष्ट्रीय सांगठनिक महासचिव हैं बीएल संतोष, उन्होंने सोमवार को प्रदेश नेताओं के साथ बैठक की और संगठन को नए सिरे से दुरुस्त करने, सजाने पर जोर दिया। और उन्होंने भी माना बैठक में पार्टी नेताओं के साथ कि कुछ लोगों में असंतोष है जिनको समिति में जगह नहीं मिली है, लेकिन बातचीत के जरिए उनके आ, उनका असंतोष दूर किया जाएगा। और आ, कोलकाता नगर निगम चुनाव में अभी झटके से जो उबर नहीं पाई थी पार्टी, तब तक चार और नगर निगमों के चुनाव का ऐलान हो गया है। और इसीलिए अब jpnadda और अमित शाह भी सक्रिय हुए हैं। ये तमाम चीज़ें चल रही है कई। और दूसरी ओर जो बीजेपी के बांकुड़ा के विधायकों ने छोड़ा है तो उनका कहना है, पार्टी की दलील है कि उन्होंने सोशल मीडिया ग्रुप छोड़ा है, विधायकों का ग्रुप नहीं। और आ, तमाम चीज़ें हैं, लेकिन ऐसे में इस नई समिति के गठन के बाद जो नौ विधायक whatsapp ग्रुप से हट चुके हैं, ये पार्टी के लिए कहीं ना कहीं खतरे की घंटी है। और शायद इसीलिए अब jpnadda और अमित शाह ने कमर कस ली है, वरना बीती मई में दो मई को विधानसभा चुनाव नतीजे आने के बाद इन दोनों नेताओं ने अब तक बंगाल का रुख नहीं किया है। आगे क्या होता है पार्टी में, क्या इस असंतोष पर अंकुश लगाने में कामयाब रहेंगे जेपी शाह और jpnadda और अमित शाह? शाह और नड्डा की जोड़ी इस बगावत की आग पर कितना अंकुश लगा पाती है, आगे मैं आपको अपडेट देता रहूंगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।